नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो चलिए, छुट्टियों के बाद हमारी worksheet एक बार पुनः आ गई है और आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन के सामाजिक विज्ञान अर्थशास्त्र की worksheet नंबर 23। ये सामाजिक विज्ञान अर्थशास्त्र की worksheet है और इकोनॉमिक्स हम पढ़ने जा रहे हैं। इसमें उपविषय है पालमपुर गांव की कहानी एक, मतलब कि इसके बाद भी पालमपुर गांव की कहानी आएगी। तो बच्चों, यह पालमपुर गांव एक काल्पनिक गांव है, मतलब पालमपुर नाम का कोई गांव नहीं है, लेकिन आपको आर्थिक गतिविधियों को समझाने के लिए, आर्थिक व्यवस्था दर्शाने के लिए इस तरह के गांव की कल्पना की गई है और आपको ये बातें बताई गई हैं कि गांव में और कौन-कौन से कार्य होते हैं। तो कहा जा रहा है कि पालमपुर गांव एक काल्पनिक गांव है और वहां चलने वाली सभी आर्थिक क्रियाओं का वर्णन है जो लगभग भारत के हर एक गांव में चलती है। मतलब कि इस काल्पनिक गांव में वैसे सभी आर्थिक क्रियाओं का वर्णन किया गया है जो कि भारत के लगभग सभी गांव में यही काम होते हैं, कमोबेश ऐसे ही काम होते हैं। यह आस पड़ोस के गांव और कस्बों से भली भांति जुड़ा हुआ है, मतलब कि जो पालमपुर गांव है इससे सड़कें निकली हुई हैं और अगल बगल के बड़े बड़े कस्बों और गांवों से यह गांव जुड़ा हुआ है। एक बड़ा गांव रायगंज पालमपुर से तीन किलोमीटर की दूरी पर है और एक बड़ा गांव है जो कि पालमपुर से बड़ा है, पालमपुर छोटा गांव है और यह पालमपुर से तीन किलोमीटर की दूरी पर है जो कि सड़क मार्ग से जुड़ा हुआ है और यह रायगंज है यह और ये पालमपुर है। प्रत्येक मौसम में यह गांव को रायगंज और उससे आगे निकटतम छोटे कस्बे शाहपुर से जोड़ता है और इससे आगे एक और छोटा कस्बा है शाहपुर। और प्रत्येक मौसम में, तो प्रत्येक मौसम कहने का मतलब यहाँ है कि ये जो सड़क है यह पक्की सड़क है और किसी भी मौसम में आप इस पर यात्रा कर सकते हैं, इसलिए पालमपुर गांव हर मौसम में अपने अगल-बगल के गांवों से जुड़ा हुआ है। इस सड़क पर गुड़ और अन्य वस्तुओं से लदी हुई बैलगाड़ियां, भैंसा बग्घी से लेकर अन्य कई तरह के वाहन जैसे मोटरसाइकिल, जीप, ट्रैक्टर और ट्रक तक देखे जा सकते हैं। मतलब कि गांव में खेती का काम होता है और गन्ने से गुड़ बनाने का काम होता है, फिर उन गुड़ों को लेकर बाजार में बेचा जाता है। यही इन लोगों की आर्थिक क्रिया है। तो कुल मिलाकर गांव की आर्थिक क्रिया कृषि है, खेती पर निर्भर है सभी और खेती से ही इनके ज़रूरतों की पूर्ति होती है। और खेती के लिए ये लोग बैलगाड़ी, मोटर गाड़ी, भैंसा बग्घी, जीप, ट्रैक्टर तक उपयोग में लाते हैं। इस गांव में विभिन्न जातियों के लगभग 450 परिवार रहते हैं, मतलब कि इस गांव में कई जातियां रहती हैं और उन जातियों के 450 परिवार हैं। गांव में अधिकांश भूमि के स्वामी उच्च जाति के हैं और उच्च जाति जिन्हें स्वर्ण कहा जाता है, सवर्ण, तो इस जाति के लोगों के पास ही अधिकांश भूमि है और ये 80 परिवार है, मतलब 450 परिवार में से 80 परिवार सवर्ण के हैं और उनके मकान जिनमें कुछ बहुत बड़े हैं ईंट और सीमेंट से बने हैं, मतलब कि सवर्णों के मकान ईंट और सीमेंट से बने हुए हैं। और अनुसूचित जाति के लोगों की संख्या गांव की कुल जनसंख्या का एक तिहाई है, मतलब कि 450 परिवार हैं तो 150 परिवार अनुसूचित जाति के लोगों की संख्या है। अधिकांशतः गांव में ऐसा होता भी है, देखा जाता है कि अनुसूचित जाति के लोग थोड़ा कमज़ोर किस्म के होते हैं, आर्थिक स्थिति इनकी थोड़ी ख़राब होती है उच्च जाति की अपेक्षा। और पालमपुर गांव में ये लोग 450 में से 150 परिवार के लगभग में हैं। वे गांव के एक कोने में काफ़ी छोटे घरों में रहते हैं और इनका घर छोटा-छोटा है। जैसे कि आपने देखा कि उच्च जाति के लोगों का घर बड़ा था जबकि अनुसूचित जाति के लोगों का घर छोटा था। ये काफ़ी छोटे घरों में रहते हैं जिनमें से कुछ मिट्टी और फूस के बने हैं, मतलब इनके घर कच्चे हैं और वहीं उस गांव में सवर्ण जातियों के घर पक्के हैं। ज़मीनें भी सवर्ण जातियों के पास हैं, अनुसूचित जातियों के पास ज़मीनें नहीं हैं। और अधिकांश के घरों में बिजली भी है, मतलब कि वहाँ बिजली भी है और खेतों में सभी नलकूप बिजली से ही चलते हैं और इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के छोटे कार्यों के लिए भी किया जाता है। बिजली का उपयोग और भी जैसे गन्ने से रस निकालने के लिए भी किया जाता होगा, गुड़ पकाने के लिए भी किया जा सकता है, तो इस तरह का काम भी होता होगा। पालमपुर गांव में दो प्राथमिक विद्यालय और एक हाई स्कूल है। जैसा कि सभी गांवों में होता है, भारत के लगभग सभी गांवों में प्राथमिक विद्यालय है, लेकिन इस गांव की खासियत है कि इसमें एक हाई स्कूल उच्च विद्यालय भी है। गांव में एक राजकीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है और एक निजी औषधालय भी है जहां रोगियों का उपचार किया जाता है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो पालमपुर गांव का जो बुनियादी स्तर है वो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि बुनियादी तौर पर यहाँ प्राथमिक विद्यालय, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और लोगों के आर्थिक क्रियाकलाप के लिए खेती के साधन उपलब्ध हैं, जिनसे कि लोगों की दैनिक दिनचर्या चलती है। तो ये थी पालमपुर गांव की कहानी। यहाँ आप पिक्चर देख सकते हो कि किस तरह से ये लोग खेती का काम करते हैं, बैल से खेत की जुताई करते हैं, फसल की कटाई करते हैं, फसल पर कीटनाशक का छिड़काव किया जा रहा है और बैलों से खेती का काम लिया जा रहा है। कुछ खेत ट्रैक्टर से भी जोते जा रहे हैं। अब यहाँ कुछ प्रश्न है, कुल मिलाकर पांच प्रश्न है कि पालमपुर गांव के लोगों की मुख्य आर्थिक क्रिया क्या है, पालमपुर गांव की सामाजिक संरचना कैसी है, पालमपुर गांव एक अच्छी बुनियादी व्यवस्था वाला गांव है, अपने शब्दों में स्पष्ट करें, और पालमपुर की तरह क्या आपके गांव में भी कृषि मुख्य आर्थिक क्रिया है, ऐसा क्यों है, आप कुछ कारण बताइए, और पालमपुर गांव की विशेषताओं का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। तो चलिए अब इन प्रश्नों का उत्तर करते हैं।
पालमपुर गांव के लोगों की मुख्य आर्थिक क्रिया क्या है? तो इसका उत्तर है कि पालमपुर गांव के लोगों की मुख्य आर्थिक क्रिया कृषि है, खेती है, ये लोग खेती करते हैं। और दूसरा प्रश्न है कि पालमपुर गांव की सामाजिक संरचना कैसी है? तो इसका उत्तर है कि पालमपुर गांव में उच्च जाति के 80 परिवार हैं जिनके मकान ईंट और सीमेंट से पक्के से बने पक्के मकान हैं। अनुसूचित जाति के लोगों की कुछ संख्या है जो गांव की जनसंख्या की एक तिहाई है और यह गांव के एक कोने में काफ़ी छोटे घरों में रहते हैं जो मिट्टी और फूस के बने हैं। तो बच्चों सारे गांव में लगभग कमोबेश यही स्थिति रहती है, इसलिए पालमपुर गांव को एक काल्पनिक गांव मानकर आपको गांव की आर्थिक क्रियाकलाप बताने की कोशिश की गई है। और प्रश्न तीन है कि पालमपुर गांव एक अच्छी बुनियादी व्यवस्था वाला गांव है, अपने शब्दों में स्पष्ट करें। तो बुनियादी व्यवस्था क्या होती है सबसे पहले आप समझ लीजिए, जहां शिक्षा का स्तर हो, जहां स्वास्थ्य सॉरी शिक्षा की व्यवस्था हो, जहां स्वास्थ्य की व्यवस्था हो, जहां आर्थिक क्रियाकलाप की व्यवस्था हो, तो इन सभी चीज़ों को बुनियादी व्यवस्था कहा जाता है। तो पालमपुर गांव में चूँकि प्राथमिक विद्यालय है और एक हाई स्कूल भी, उच्च विद्यालय भी है, यहाँ एक निजी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है और एक सरकारी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भी है। तो इस तरह से कहा जाएगा कि पालमपुर गांव एक अच्छी बुनियादी व्यवस्था वाला गांव है। पालमपुर गांव के लोग कृषि करते हैं और गांव में दो प्राथमिक विद्यालय है तथा एक हाई स्कूल भी है जिसमें गांव के बच्चे पढ़ाई कर सकते हैं। गांव में राजकीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तथा एक निजी औषधालय भी है जहां प्राथमिक स्तर पर गांव के लोगों का उपचार किया जा सकता है। इस तरह पालमपुर गांव एक अच्छी बुनियादी व्यवस्था वाला गांव है जहां छोटे मोटे आवश्यकताओं की पूर्ति गांव में ही हो जाती है। उसके बाद प्रश्न चार है कि पालमपुर गांव की तरह क्या आपके गांव में भी कृषि मुख्य आर्थिक क्रिया है, ऐसा क्यों? तो इसका उत्तर है कि पालमपुर गांव की तरह हमारे गांव में भी कृषि ही मुख्य आर्थिक क्रिया है, क्योंकि हमारे गांव में रहने वाले सभी लोगों के पास खेती की कुछ ज़मीनें हैं जिन ज़मीनों में वह खेती करते हैं और अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। गांव में दूसरी ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है जो उनको रोजगार दे सके, इसलिए मुख्य आर्थिक क्रिया कृषि ही है। उसके बाद प्रश्न पाँच है, पालमपुर गांव की विशेषताओं का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो इसका उत्तर है पालमपुर गांव की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पालमपुर गांव की मुख्य आर्थिक क्रिया कृषि है। यह कृषि के लिए बिजली यहाँ कृषि के लिए बिजली उपलब्ध है। कृषि के अधिकांश काम बिजली से ही किए जाते हैं। इस गांव में कुछ लोगों के घर पक्के हैं तथा कुछ लोगों के कच्चे भी हैं। पालमपुर गांव में प्राथमिक विद्यालय की व्यवस्था है और इस गांव में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और निजी औषधालय भी है। तो बच्चों ये थी आपकी आज की worksheet और आज की worksheet कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.